सोशल मीडिया लोगों के लिए जितना लाबदायक है उतना ही नुकसान देह भी है अक्सर कई ऐसी घटनाएं सामने आती हैं जो सोशल मीडिया के सही और गलत प्रयोग का नतीजा होता है इसके माध्यम से किसी को खोब आवाही मिल सकती है तो वहीं किसी को बिना कोई गलती के सजा भी भुगतना पड़ सकता है आपने भी ऐसी कई घटनाओं के बारे में देखा और सुना होगा साथ ही आपको यह भी पता होगा कि सोशल मीडिया के दुरुप्योग से बहुत भारी नुकसान हो सकता है इसलिए सोशल मीडिया पर किसी चीज को शेयर करने से पहले पूरी सच्चाई का जाना अनिवाने हो जाता है हाल में एक आदेवासी लड़की की निर्मम तरीके से पीटने की वीडियो शोशल मीडिया पर जोरों से सर्कुलेट किया जा रहा है जिसमें देखा जा सकता है कि दबंगो द्वारा बेरहमी से लड़की की पिटाई की जा रही है लड़की पर दंडों वा लात गूसों से निर्दैता बरती जा रही है वीडियो को या बता कर सर्कुलेट किया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में दलित लड़की के नदी में नहानी पर नदी के पानी को असुधि करने के कारण हिंदतों के गुंडों की बेरहमी बसाई जा रही है वाइरल हो रहे इस वीडियो की सच्चाई जाने बगैर हील दोगों ने अपनी प्रतिक्रिया देने शुरू भी कर दी है हाला कि वीडियो की सच्चाई इससे बिलकुल विपरीत है यह वीडियो उत्तर प्रदेश की नहीं बलकि मध्य प्रदेश की है जो दो साल पहले की घटना है इतना ही नहीं लड़की को फीटने वाले कोई और नहीं बलकि उसके ही परिवार वाले है या वीडियो धार जीले के टांडा थाना छेतर के गाउं पीपलवा का है जिसे 22 जून 2020 को शूट किया गया था दरसल उस दिन दो आदिवासी चचेरी बहनों की पिटाई उनके ही परिवार वाले कर रहे थे जो दोनों बहनों के रिष्टेदारों से फोन पर बात करने को लेकर नाराज थे इस मामले पर अखबारों में खबर भी बनी थी और पुलिस ने 9 लोगों को गिरफतार भी किया था जिसे बाद में समझाते से सुला कराई गई थी